प्रश्नावली 10.1 इसका दूसरा प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो इसमें चार रिक्त स्थान हैं, हम इन्हें एक एक करके भरते हैं। आइए शुरू करें। पहला है, किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे डैश बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। तो बच्चों, यदि आपको स्पर्श रेखा का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होगा तो आपको पता होगा कि स्पर्श रेखा वृत्त को कितने बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। आइए मैं आपको एक बार फिर से दिखाता हूं। यह है एक वृत्त और यह है इसकी स्पर्श रेखा, और हम देख सकते हैं कि यह स्पर्श रेखा वृत्त को केवल एक बिंदु P पर ही स्पर्श कर रही है, प्रतिच्छेद कर रही है। तो इसका उत्तर है केवल एक। किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। आइए हम दूसरा भाग देखते हैं। वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को डैश कहते हैं। बच्चों देखिए, ये है हमारे पास एक वृत्त और ये हमारे पास दो बिंदु हैं C और D, और ये जो रेखा जो वृत्त में किसी किन्हीं दो बिंदुओं को प्रतिच्छेद करती है, ऐसी रेखा को हम कहते हैं छेदक रेखा। जी हाँ, छेदक रेखा जो वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है। तो दूसरे का उत्तर है छेदक रेखा। हम तीसरा भाग देखते हैं। एक वृत्त की डैश समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं। देखिए बच्चों, यह है हमारे पास एक वृत्त और मान लीजिए यह इसकी पहली स्पर्श रेखा है जो P बिंदु पर इस वृत्त को प्रतिच्छेद कर रही है। तो हमें पता ये लगाना है कि इस वृत्त के लिए इस पहली स्पर्श रेखा के समांतर और कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं। बच्चों, इसकी केवल एक और स्पर्श रेखा हो सकती है जो इस पहले वाली स्पर्श रेखा के समांतर होगी। देखिए, ये दो ही स्पर्श रेखाएं हैं जो एक दूसरे के समांतर हो सकती हैं। तो इसके इस भाग का उत्तर है दो।
चौथा भाग है वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को डैश कहते हैं। तो बच्चों, ये एक वृत्त है और ये एक स्पर्श रेखा है। तो जिस बिंदु पर यह वृत्त को प्रतिच्छेद कर रही है, इस बिंदु को कहा जाता है स्पर्श बिंदु। ठीक है बच्चों, वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को स्पर्श बिंदु कहा जाता है।